आज मैं फिर से लेकर आई हूँ कुछ ऐसी amazing kitchen tips जिनसे खाना भी टेस्टी बनेगा और किचन की हर मुश्किल भी आसान होगी। हेलो एवरीवन, मैं हूं Anjana. तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। हम हमें कुछ ऐसी रेसिपी भी बनानी होती है जिनमें हमें कूटा हुआ गुड़ चाहिए होता है। यदि मिक्सी में हम इसे पीसते हैं तो गुड़ गर्माहट की वजह से मेल्ट होने लगता है और किचन काउंटर पर यदि हम गुड़ को कूटते हैं तो किचन मैसी हो जाता है। तो इसके लिए हमेशा गुड़ को जब भी कूटे इसे पॉली बैग में डालकर ही कूटें। इससे गुड़ ईज़िली कूटा भी जाएगा और किचन मैसी भी नहीं होगा। टिप छोटी सी है लेकिन बहुत यूज़फुल है। कई बार हम गुड़ को डायरेक्ट किचन काउंटर पर कूट लेते हैं, इससे किचन भी मैसी होता है और इसके साथ साथ किचन काउंटर पर चींटियां भी आने लगती है। यदि हम इस प्रकार से गुड़ को कूटेंगे तो गुड़ ईज़िली कूटा जाएगा। अब इस कूटे हुए गुड़ का यूज़ हम अपनी रेसिपी में कर सकते हैं। कई बार घर में कच्चे केले आ जाते हैं तो इन कच्चे केलों की या तो हम सब्जी बना सकते हैं। यदि सब्जी नहीं बनाना चाहते और चाहते हैं कि ये पक जाए तो इसके लिए हम चावल का यूज़ कर सकते हैं। किसी भी एक बड़े बर्तन में हम चावल लेंगे या चावल का कंटेनर बड़ा है तो उसमें भी हम इन केलों को डाल सकते हैं। चावल से इन केलों को पूरा कवर कर देंगे और छः से सात घंटे के लिए हमें इसी चावल के अंदर इन केलों को रखना है। चावल के कंटेनर को कवर करेंगे और छः से सात घंटे के बाद चेक करेंगे तो आप देखेंगे कि केले पूरी तरह से पक जाएंगे। बहुत बार किचन में न्यूज़पेपर हमें चाहिए होता है तो उसे हमें बार-बार ढूंढना पड़ता है। यदि मिल भी जाए तो उसे कट करो फिर यूज़ करो, इसमें हमारा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। यदि हम न्यूज़पेपर को पहले से ही पीसेस में कट करके रख लें तो इससे हमारा टाइम वेस्ट नहीं होगा और जब भी हमें न्यूज़पेपर चाहिए होगा तो हम ईज़िली ले सकते हैं। सबसे पहले इन्हें इस प्रकार से पीसेस में कट कर लेंगे। एक लेंगे सेफ्टी पिन। न्यूज़पेपर के सभी पीसेस को इस सेफ्टी पिन के अंदर डालेंगे।
और सेफ्टी पिन लगे हुए न्यूज़पेपर के इन पीसेस को हम डोर की बैक साइड में हैंग कर सकते हैं। जब भी हमें न्यूज़पेपर चाहिए होगा तो हम यहाँ से ईज़िली ले सकते हैं। इससे हमारा टाइम वेस्ट नहीं होगा। कई बार क्या होता है कि किचन में हमारे पास कप्स के लिए ऑर्गेनाइज़र नहीं होता, तो हम डेली यूज़ वाले कप्स को कुछ इस प्रकार से भी अरेंज कर सकते हैं। कप के सभी हैंडल्स को एक दूसरे के अंदर फंसाना है। इससे ये कप अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेंगे। अब इसे हम कहीं भी किचन कैबिनेट या किचन काउंटर पर रख सकते हैं। अब मैं शेयर करूंगी पनीर की एक बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। इसके लिए हम लेंगे एक पैन और इसमें हम लेंगे ऑयल। इस ऑयल में हमने पनीर को फ्राई करना है। गोल्डन ब्राउन होने तक पनीर को हम फ्राई करेंगे। पनीर को मैंने पहले से ही क्यूब्स में कट कर लिया था। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद बटर पेपर पर निकाल लेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। अब एक कढ़ाई में हम फिर से लेंगे कुकिंग ऑयल और इसमें डालेंगे जीरा। जीरा के तड़कने पर इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज डालेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हमने तीनों ही कलर की शिमला मिर्च को लंबाई में कट करना है और इसमें ऐड करना है। इन सबको मिक्स करने के बाद सबसे पहले इसमें हम डालेंगे नमक। नमक डालने से शिमला मिर्च जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। लो फ्लेम पर इन सबको रोस्ट करेंगे और इसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इन सबको मिक्स करेंगे। एक बड़ा चम्मच इसमें हम डालेंगे सोया सॉस और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे टोमेटो सॉस। इन सबको एक बार मिक्स करेंगे और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ पनीर। पनीर डालने के बाद दो से तीन मिनट तक इन सबको कुक करेंगे। दो से तीन मिनट कुक करने के बाद रेडी हो जाएगी मसालेदार यम्मी फ्राइड पनीर। इस यम्मी रेसिपी को राइस या चपाती के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इनमें से सबसे अच्छी किचन टिप कौन सी लगी। तो मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी और एक नई किचन टिप के साथ। Keep smiling, stay healthy.